नमस्कार, वेबदुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में मोदी को चैन से नहीं सोने देंगे। दिल्ली में दो मासूम बच्चियों के साथ सामूहिक बलात्कार की घटनाओं के बाद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पुलिस व्यवस्था को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर इस तरह की घटनाएं फिर से होती है तो वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चैन से नहीं सोने देंगे। केजरीवाल ने राष्ट्रीय राजधानी में जंगल राज होने का जिक्र करते हुए कहा कि कानून व्यवस्था एक साल के लिए दिल्ली सरकार के सुपुर्द कर देनी चाहिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री को यह समझ लेना चाहिए कि मैं शीला दीक्षित नहीं, मैं खामोश नहीं रहूंगा। दक्षिण अफ्रीका ने तीसरे वनडे मैच जीतकर सीरीज में 2-1 की बढ़त बनाई। क्विंटन डिकॉक के शतक के बाद मोकेल की तूफानी गेंदबाजी की बदौलत दक्षिण अफ्रीका ने राजकोट में खेले गए तीसरे वनडे मैच में भारत को 18 रन से हराकर 5 मैचों की श्रृंखला में 2-1 की बढ़त बना ली। दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 7 विकेट पर 270 रन बनाए। जवाब में भारतीय टीम 50 ओवर 6 विकेट पर 252 रन ही बना सकी। भारत की हार के लिए कप्तान धोनी द्वारा विराट के साथ धीमी बल्लेबाजी और बल्लेबाजी क्रम में छेड़छाड़ को दोषी माना जा रहा है। सीरीज का चौथा वनडे 22 अक्टूबर को चेन्नई में खेला जाएगा। हार्दिक पटेल के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज होगी। राजकोट में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरे वनडे में पूर्व पटेल आरक्षण आंदोलन के नेता हार्दिक पटेल को मैच का विरोध करना महंगा पड़ सकता है। पुलिस अधीक्षक गगनदीप गंभीर ने कहा कि वह हार्दिक के खिलाफ राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के अपमान का मामला दर्ज करेगी। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि हार्दिक हमेशा मीडिया में बने रहना चाहते हैं। जब उन्हें पुलिस ने मधापर में रोका तो वे अचानक तिरंगे के साथ अपनी कार की छत पर चढ़ गए। ऐसा करने के लिए तिरंगे से उनका पैर लगा, जो तिरंगे के सम्मान के खिलाफ है।